ग्लोबली आज भारत और चाइना एक दूसरे के साथ कंपटीशन में है, कॉम्पीट कर रहे हैं। इस कंपटीशन में एक इंपॉर्टेंट पहलू है कि किस देश का किस रीजन या कितने देशों में ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो सकता है। अब वो चाहे अफ्रीका हो, चाहे यूरोप हो, चाहे मिडिल ईस्ट हो या फिर साउथ एशिया ही क्यों ना हो। साउथ एशिया की बात करें तो नेपाल एक इंपॉर्टेंट कंट्री है। भारत और नेपाल के जो रिलेशंस हैं वो बहुत पुराने हैं, हिस्टोरिकल रिलेशंस हैं, कल्चरल टाइज हैं। लेकिन पिछले कुछ समय से, पिछले कुछ सालों से हम ये देख रहे हैं कि दोनों के रिलेशंस में कुछ खटास आ रहे हैं। स्पेशली जैसे जैसे नेपाल में लीडरशिप बदलती है वैसे वैसे इंडिया और नेपाल के रिलेशंस भी बदल जाते हैं। लेकिन अभी क्या हुआ है कि नए प्राइम मिनिस्टर चुने गए हैं नेपाल में और उन प्राइम मिनिस्टर ने एक डेकेड्स ओल्ड जो ट्रेडिशन है उसे तोड़ दिया है। प्लस जो नेपाल है उसके जो रिलेशंस है वो चाइना के साथ बहुत अच्छे होते चले जा रहे हैं, जो कि भारत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो ट्रेडिशन क्या ब्रेक किया इसको समझने की कोशिश करेंगे एंड दोनों के रिलेशंस किस तरीके से भारत को इंपैक्ट कर सकते हैं या कर रहे हैं इसको भी हम आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ऋषभ सिंह है and you are watching current affairs part by adda247। इसी तरीके की लेटेस्ट अपडेट्स आपको इस चैनल पर मिला करती है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो वीडियोज़ को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए, सो that videos और चैनल दोनों की रीच बढ़ सके। तो बात करते हैं कि कौन सा ट्रेडिशन तोड़ दिया, ऐसा कौन सा डेकेड्स ओल्ड ट्रेडिशन तोड़ दिया। देखिए जो ट्रेडिशन है वो ये ट्रेडिशन है कि जब भी कोई नेपाल में प्राइम मिनिस्टर बनता है तो बहुत समय से ये ट्रेडिशन रहा है कि जो भी नया प्राइम मिनिस्टर बनता है वो जब पहली फॉरेन विजिट करता है तो वो हमेशा से भारत रहता है। लेकिन इस बार 2024 में ये ट्रेडिशन टूट चुका है और नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं केपी ओली साहब, ये जो हैं ये पहला अपना फॉरेन बायलैटरल मीट जो है या जो समिट है वो कहाँ कर रहे हैं, वो चाइना में कर रहे हैं। और भारत को इन्होंने मतलब पहली प्रेफरेंस नहीं दी और ये अपने में एक शॉकिंग न्यूज़ है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अगर कोई डेकेड्स ओल्ड ट्रेडिशन को तोड़ रहा है तो ऑब्वियसली बात है उस देश के लिए शायद इस वक्त चाइना जो है शायद ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। इसी वजह से चाइना की विजिट को ज़्यादा प्रेफर किया गया या पहले प्रेफर किया गया है, उसके बाद भारत को रखा गया। तो that is not a very good news for India. तो Nepalese prime minister traditionally visit India first after taking the office, आपको बता चुका हूं। लेकिन इस बार ये ट्रेडिशन तोड़ दिया गया है। पहले इस बार चाइना जाने वाले हैं, 2 या 3 दिसंबर 2024 में वो जो है वो चाइना में लैंड करेंगे। और ये जो ट्रेडिशन टूटता है वो दिखाता है कि किस तरीके से चाइना और नेपाल के जो रिलेशंस हैं वो पिछले कुछ सालों से बढ़ते चले जा रहे हैं। And on the other hand Bharat के साथ रिलेशंस बहुत ख़राब भी नहीं है लेकिन बहुत अच्छे भी नहीं हैं जो हुआ करते थे, जिस तरीके से बहुत अच्छे हुआ करते थे उस तरीके से तो अभी फिलहाल बिल्कुल भी नहीं है। तो जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं केपी शर्मा ओली, इनको बने हुए 4 महीने हो चुके हैं। कोलिशन की सरकार है ये। दो इंपॉर्टेंट जो कोलिशन गवर्नमेंट है, एक आपकी नेपाली कांग्रेस है एक वो पार्टी जिसको खुद लेड कर रहे हैं KP Oli, Communist Party of Nepal Unified Marxist Leninist. तो अभी ये जो विजिट हो रहा है चाइना में, ये इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो कोलिशन की गवर्नमेंट है, जिनकी कोलिशन से अभी नेपाल में सरकार चल रही है, इन दोनों गवर्नमेंट के बीच, चाहे हम नेपाली कांग्रेस की बात कर लें, चाहे हम कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल की बात कर लें, इनके बीच में एक डिफरेंस है। डिफरेंस ये है कि चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसमें किस तरीके से पार्टिसिपेट किया जाए। पार्टिसिपेशन में कोई दिक्कत नहीं है, पार्टिसिपेशन करना है, नेपाली कांग्रेस का भी स्टांस यही है और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल का स्टांस भी यही है कि हाँ बिल्कुल बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में तो हमको पार्टिसिपेट करना है, लेकिन कैसे करना है इसमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। अगर हम एक पार्टी की स्टांस करें तो उनका मानना है कि सिर्फ ग्रांट्स के बेसिस पर होना चाहिए, दूसरी पार्टी का मानना है कि नहीं लोन के बेसिस पर होना चाहिए। तो सिर्फ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन इन दोनों पार्टी का यह है कि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, जो ambitious belt and road initiative है, जिसका भारत पार्ट नहीं है, उसने सीधे बोला, भारत ने सीधे बोला है कि हम इस इनिशिएटिव का पार्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि ये भारत की टेरिटरी से पास हो रहा है और भारत से इजाज़त या स्टेक होल्डर नहीं बनाया गया है। ठीक है, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है वहाँ के जो हमारी जो टेरिटरी है वहाँ से जो है ये belt and road initiative pass होता है, इसी वजह से भारत जो है इस इनिशिएटिव का पार्ट नहीं है। और भारत ये चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो देश हैं वो BRI का पार्ट ना बने, लेकिन जो नेपाल है वो कहीं ना कहीं इंटरेस्टेड है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है बहुत डेवलप देश है नहीं। तो सोच ये है नेपाल की कि अगर belt and road initiative start होगा तो इसी बहाने नेपाल की इकॉनमी भी बन जाएगी, जो आज से 9 साल पहले पाकिस्तान की भी सोच थी। पाकिस्तान ने साल 2015 के अराउंड जो है CPEC, China Pakistan economic corridor, इसको साइन किया था। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है उसका ऑब्जेक्टिव यही था, उसका जो पार्ट है वो ये आपका BRI का ही पार्ट है। और जब ये साइन हुआ था मुझे याद है, तो जो पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ हैं और जो पब्लिक है वो तो एकदम नाचने झूमने लग गई थी कि अरे अब तो भर भर के डेवलपमेंट होगा पाकिस्तान में, इंफ्रास्ट्रक्चर आएगा, ये आएगा, वो आएगा। लेकिन आज 9 साल हो गए, कुछ भी नहीं हुआ है। इवन जो प्रोजेक्ट्स बनते हैं उन पर अटैक हो जाते हैं, चाइनीज़ ऑफिशियल्स मारे जा रहे हैं। तो जैसे CPEC का कोई फ़ायदा पाकिस्तान को नहीं मिला, उस उम्मीद में थे पाकिस्तान की डेवलपमेंट होगी, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। यही उम्मीद में शायद नेपाल भी है, बट ठीक है, देखते हैं क्या होता है। तो BRI पर इनके ऑड्स चल रहे हैं, ऐसे में इनका विजिट होना, ऐसे में नेपाल चाइना जाना नेपाल के प्राइम मिनिस्टर का अपने में एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। अब देखिए जो ऑब्जेक्टिव वो ये है कि ऑब्वियसली बात है ट्रेड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस करना है, लोन अग्रीमेंट्स ना हो सो that डेप्ट कंसर्न्स, क्योंकि देखिए इतना तो हो गया है आज की डेट में छोटी कंट्रीज को ये तो एहसास हो गया है कि अगर हम चाइना के साथ लोन लेते रहेंगे तो एक बार हम डेप्ट में फंस जाएंगे, और जो श्रीलंका का हाल हुआ या पाकिस्तान का जो हाल हो रहा है वैसे हमारा हाल ना हो। तो इस वजह से कंट्रीज कॉशियस तो हैं, इसी वजह से लोन अग्रीमेंट पर ज़्यादा फेवर नहीं किया जा रहा। इसी वजह से चाइना जो कह रहा है ना वो ग्रांट्स और कंसेशंस पर ज़्यादा फोकस कर रहा है rather than using that term loan agreement.
फिर है एंड किस तरीके से बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू कनेक्टिविटी बढ़ी जा सकती है, इन सब मुद्दों पर डिस्कशन किया जाएगा। एक नेपाल के तहत प्रपोज रेलवे नेटवर्क है, इस तरीके से डेवलप किया जाएगा। तो ये बड़ा ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, इसके मायने में भी आपको मैं बताऊंगा आगे चल के मैप में। तो इस तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किस तरीके से हो सके इस पर चर्चा की जा रही है। अब देखिए 2005 में अगर हम बात करें, चाइना का जो शेयर था ट्रेड का, चाइना का जो शेयर था ट्रेड का नेपाल के साथ वो 3% था 2006 में। 2015 आते आते वो शेयर कितना हो गया, 31% हो गया, यानी कि 10 गुना से ज़्यादा ट्रेड हुए। वहीं भारत का 50% था, 50-53% था, वो बढ़ के 60% ही हुआ है। तो अगर हम ट्रेड के में पार्टिसिपेशन की बात करें तो ये नंबर दिखाता है कि किस तरीके से चाइना, और ये 2015 का डेटा है तो ऑब्वियस बात है अब तो और नंबर बढ़ा है, तो ये नंबर दिखाता है कि किस तरीके से जो चाइना है वो अपनी पावर, अपने पैसे के थ्रू, अपने एक्सपोर्ट्स के थ्रू कैसे नेपाल के इकॉनमी में, नेपाल में अपना जो इन्फ्लुएंस है वो स्ट्रेंथन करना चाहता है। अब देखिए ना, अगर हम नेपाल और भारत की बात करें, इनके रिलेशंस बहुत अच्छे रहे हैं, कल्चरी टाइज है, कल्चर टाइज रहे हैं, ओपन बॉर्डर रहा है, ठीक है, पीपल टू पीपल कनेक्ट बहुत अच्छा है, आप आसानी से नेपाल घूम सकते हैं, नेपाली जो सिटीजन्स हैं वो भारत में आके पढ़ते हैं, ठीक है, वीज़ा वगैरह नहीं लगता है, बहुत उनको कंसेशंस भी दिया जाता है, तो पीपल टू पीपल कनेक्ट बहुत अच्छा है। हिस्टोरिकल टाइज भी रहे हैं, फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन हुई थी साल 1950 से 50 में, तब से जो ट्रीटी है ये रिन्यू होती चली जा रही है, एंड प्लस इकोनॉमिक रिलेशंस भी बहुत अच्छे हैं। जो भारत है वो नेपाल के लिए, जो भारत है वो नेपाल के लिए लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। बहुत से इंपॉर्टेंट सप्लाईज की जाती है नेपाल में भारत के थ्रू, चाहे हम फ्यूल की बात कर लें, चाहे हम इलेक्ट्रिसिटी की बात कर लें, बहुत से इनिशियल आइटम्स नेपाल से भारत भी आते हैं। तो बहुत अच्छे रिलेशंस हैं, चाहे पीपल टू पीपल कनेक्ट हो, चाहे हिस्टोरिकल कनेक्ट हो, चाहे इकोनॉमिक रिलेशंस हो। लेकिन अब इन सब में थोड़ी सी दिक्कतें आ रही हैं जब से, स्पेशली जब से कोविड के टाइम से 2020 से यही केपी शर्मा ओली जो हैं, यही जो केपी शर्मा ओली, ठीक है, जो केपी शर्मा ओली हैं, इन्होंने जो टेरिटरी का डिस्प्यूट है उसको बार बार उठाया है। उन्होंने कहा है कि कई बार क्या हुआ है कुछ पिछले कुछ सालों से कि कुछ इंस्टांसेस में नेपाल ने अपना मैप रिलीज किया ऑफिशियल और उसमें भारत की टेरिटरी को अपने अंडर दिखा दिया। तो इस तरीके के कुछ खटपट रिलेशंस आ रहे हैं जिसका फायदा जो है चाइना उठा रहा है। लेकिन देखिए जो नेपाल है उसने कोशिश करी है कि बैलेंसिंग एक्ट ही रहा जाए, क्योंकि सुपर पावर के बीच में सैंडविच नहीं बनना है। लेकिन चाइना जो नेपाल है उसके पास एक अपॉर्चुनिटी है, उसकी सोच ये है कि नेपाल जो है वो अपनी डिपेंडेंसी भारत पर कम कर सकता है। भारत और चाइना के बीच में कंपटीशन है तो इसका फ़ायदा जो है वो नेपाल उठा सकता है। ये अभी इनकी शायद जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जो पॉलिसी थिंकर्स हैं या जो इनकी सरकार है वो ऐसा सोच रही है। लेकिन माइंड you, इनको इस चीज़ के लिए कॉशियस होना चाहिए कि चाइना के साथ, मतलब भारत के साथ डिपेंडेंसी कम करने के चक्कर में चाइना के साथ बहुत ज़्यादा अगर क्लोज चले गए तो सोवरेनिटी पर भी क्वेश्चन उठ सकता है, क्योंकि चाइना का तो यही है, कोई मौका मिला सीधे टेरिटरी क्लेम, ये टेरिटरी हमारी भैया, यहाँ से आज से हम पेट्रोलिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी नेपाली सिटीजन्स, नेपाली अथॉरिटीज़ को ध्यान में रखनी चाहिए। देखिए जो आपका चाइना नेपाल रेलवे है, इस तरीके से प्रपोज्ड रेलवे है, ठीक है, और ये देखिए ये भारत है। तो अगर नेपाल में इस तरीके का प्रेजेंस चाइना का आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके का प्रेजेंस चाइना में आ जाएगा, तो कभी भी अगर एलएसी पे कुछ सिचुएशन बिगड़ी तो एक अच्छा एडवांटेजेस पोजीशन रहेगी चाइना के पास कि वो भारत पर प्रेशर डाल सकता है। इसी वजह से नेपाल और चाइना के टाइज अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा अगर चाइना का इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा नेपाल की इकॉनमी को डेवलपमेंट में, नेपाल की इकॉनमी के डेवलपमेंट में, नेपाल के इंफ्रास्ट्रक्चर में, तो इस तरीके के जो कुछ की स्ट्रेटेजिक लोकेशंस हैं, ठीक है, देखिए ऑलरेडी नेपाल स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर है, पर विद इन नेपाल भी कुछ की स्ट्रेटेजिक लोकेशंस है, अगर वहां पर चाइना का इन्फ्लुएंस आ जाएगा तो अगर कल को एलएसी पे कुछ अग्रेशन हो रहा है तो चाइना क्या कर सकता है, एक बार तो पाकिस्तान से बोल देगा भैया एलओसी पे आप तुम आ जाओ, वो तो खाली बैठे उनको कोई काम धाम है नहीं, वो आ जाएंगे। प्लस यहां से चाइना भी जो है वो प्रेशर डाल सकता है इंडिया पर। तो इसी वजह से चाइना का जो इन्फ्लुएंस है नेपाल में अगर वो बढ़ता रहा है, वो बढ़ता जाएगा तो this will not be a very good news for India. इस तरीके से आपको दिख रहा है ये आपका one belt one road का मैप है, इस तरीके से पूरा घेराव करने का पूरा प्लान है। अब देखिए अगर हम बात करें कि चाइना क्यों इंटरेस्टेड है भैया, ऑब्वियसली बात है उसे अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाना है साउथ एशिया में। देखिए चाइना का क्या स्टांस रहा है कि ऐसे देशों को टारगेट किया जाए जहां पर ट्रेडिशनली भारत का एक इन्फ्लुएंस रहा है। चाहे हम इंडियन ओशन की बात कर लें, इंडियन ओशन में हमेशा से भारत का एक स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस रहा है, तो इंडियन ओशन कंट्रीज में चाइना जो है वो पेनिट्रेट करना चाहता है सो that Bharat का इन्फ्लुएंस कम हो जाए। इसी तरीके से नेपाल हो गया, भूटान हो गया, इनके साथ भारत के, इन देशों के साथ भारत के बहुत अच्छे रिलेशंस रहे हैं, एक अच्छा खासा इन्फ्लुएंस भी रहा है भारत का। तो इनके अंदर इन सभी देशों में अपना इन्फ्लुएंस लाया जाए एंड भारत का इन्फ्लुएंस कम किया जाए, तो ये सोच है चाइना की। That's why अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाना चाहता है। प्लस नेपाल की भैया स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, उस स्ट्रेटेजिक लोकेशन से एक तो मैंने आपको बताया कि किस तरीके से एक एडवांटेजेस पोजीशन रहेगी, भारत को काउंटर किया जा सकता है। प्लस जो तिब्बत के इश्यूज हैं, ठीक है, तिब्बत को जबरदस्ती हथियाया है चाइना ने, तो जो तिब्बत के इश्यूज हैं, अगर कल को यहां पर कुछ मूवमेंट शुरू होता है, कुछ प्रोटेस्ट शुरू होता है, तो नेपाल के जरिए यहां पर बड़ी अच्छी तरीके से निगरानी रखी जाएगी और कुछ भी ऐसा मूवमेंट शुरू होता है तो उसे वहीं का वहीं डन एंड डस्टेड कर दिया जाएगा। तो ये आपका जो तिब्बत कंसर्न्स हैं, जो तिब्बत रिलेटेड इश्यूज हैं, उनके लिए भी उसके लिए चाइना के लिए नेपाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लस रीजनल कंपटीशन तो ही, जैसे मैं आपको बता चुका हूं कि भारत का जो ट्रेडिशनल डोमिनेंस रहा है उसे कम करने की कोशिश में है। इसी वजह से आप देखते हैं कि जो चाइना है, इवन बांग्लादेश भी ये बोलने लग गया है कि भारत जो है वो कभी कभी बिग ब्रदर का एटीट्यूड दिखाता है। बड़े भाइयों को क्या रहता है, बड़े भाई किस तरीके से रहते हैं, छोटे भाइयों पे थोड़ा सा चलाते हैं ना कि पानी ले आओ, ये ले आओ, वो ले आओ। तो इसी तरीके से पिछले कुछ सालों से नेपाल का ये स्टांस रहा है कि जो भारत है उसका इन्फ्लुएंस नेपाली पॉलिटिक्स, नेपाल के इंटरेस्ट, ठीक है, नेपाल के इंटरनल अफेयर्स में काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। That shows a big brother attitude. तो इसी वजह से नेपाल जो है, जो चाइना है वो इन सब कारणों की वजह से काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है। खैर, जो न्यूज़ आ रही है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है जियोपॉलिटिकली अगर हम बात करें, एंड देखना होगा कि किस तरीके से नेपाल और चाइना के टाइज इवॉल्व होते हैं और किस तरीके से भारत की जो डिप्लोमेसी है उसे काउंटर करती है। तो ये था पूरा वीडियो। I hope आपको ये सारी क्लैरिटी समझ में आ गई होगी। मैंने हिस्ट्री से लेके अभी प्रेजेंट तक सारी चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करी है बहुत ही कम समय में। तो मेहनत लगती है इस तरह के कंटेंट को बनाने में, तो इसी वजह से शेयर किया करिए, लाइक किया करिए, कमेंट्स किया करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए सो that ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस की रीच बढ़े और चैनल की रीच बढ़े। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।